Hello students, how are you? Welcome to Talent Classes. Today we are going to learn mathematics. आज हम लोग मिक्सअप प्रिपरेशन का Part D लेकर आ रहे हैं। सेवन क्लास क्वेश्चन ध्यान दें। फर्स्ट क्वेश्चन है find the area of a triangle whose base and height are 8 centimetre and 7 centimetre आपको दिया गया है। क्वेश्चन है आपका find the area of a triangle whose base and height are 8 centimetre and 7 centimetre आपको दिया गया है। आप देखिए फिगर पहले से ही ड्रा है, आपके समय को ध्यान में रखते हुए हमने बेस 8 सेंटीमीटर और हाइट को 7 सेंटीमीटर शो किया। एरिया ऑफ ट्रायंगल का हमारा फार्मूला होता है one upon two base into height, तो हमने लिखा एरिया को ए आर से शो किया, डॉट लगा के equal one upon two B H. तो वन अपॉन टू बी की वैल्यू हमने एट रखी, एच की वैल्यू हमने सेवन रखी, टू से एट को डिवाइड किया फोर आया, फोर का सेवन में हमने मल्टीप्लाई किया तो ट्वेंटी एट सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। ये आपका आ गया एरिया ऑफ ट्रायंगल का फार्मूला लगा। अगर जब भी आपसे एरिया ऑफ ट्रायंगल का फार्मूला से क्वेश्चन बने तो कभी क्या होता है, बेस आपको दिया जाता है तो हाइट पूछी जाती है तो एरिया ऑफ ट्रायंगल आपको दे दिया जाता है, या कभी-कभी बेस और हाइट दोनों दे दी जाती हैं और एरिया ऑफ ट्रायंगल पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the circumference of a circle is 21.98 centimetre, what is the radius and area of the circle. तो क्वेश्चन देखिए, फिगर को मैं ड्रा कर देता हूँ इस जगह। फिगर आपका क्या है, फिगर ये है आपका, इसमें सरकमफ्रेंस ऑफ ए सर्किल आपको दिया गया है। सरकमफ्रेंस ऑफ सर्किल सर्किल के बाहर से होगा 21.98, ये आपको सरकमफ्रेंस ऑफ क्या दिया और सर्किल दिया हुआ है। आपसे रेडियस पूछा जा रहा है, सेंटर है सर्किल का और ये आपकी रेडियस है, इसे आपको फाइंड करना है। दूसरी बात है आपको एरिया भी फाइंड करनी है, ठीक है स्टूडेंट। तो जो चीज़ हमें दी होती है उससे हम पहले यूज करें। सरकमफ्रेंस को हम कैपिटल सी से करेंगे, इसका हमारा फार्मूला होता है टू पाई आर होता है, ये हमारा सरकमफ्रेंस ऑफ सर्किल का फार्मूला होता है। सी की वैल्यू हमारी कितनी दी है सरकमफ्रेंस सर्किल की 21.98 इक्वल टू आर। पाई की वैल्यू हम यहाँ पर 22.7 न रख के 3.14 रखते हैं। अब क्वेश्चन क्या है, डेसिमल से डेसिमल रिमूव हो जाएगा। अगर 314 में आप 7 का मल्टीप्लाई कर दें तो आपको 2119 मिल जाएगा। तो 7 इक्वल आपका आ गया टू आर आया, जिससे आपकी रेडियस की वैल्यू आ गई seven upon two equal R. आप डिवाइड करेंगे तो थ्री सेवन है, सेवन का हाफ हो गया थ्री पॉइंट फाइव, तो रेडियस आपके आ गई थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। ये आपका एक आंसर आ गया।
नेक्स्ट आंसर कैसे निकलेगा, एरिया ऑफ सर्किल का आप फार्मूला यूज करेंगे, जो फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर। आप पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर ना रख के ट्वेंटी टू अपॉइंट सेवन रखिए इंटू, क्योंकि सेवन थ्री पॉइंट फाइव को डिवाइड कर लेगा ना, तो three point five into three point five, seven one जा सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव पॉइंट फाइव आया। अब आप इनका मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर स्पेस है, यहाँ पर मैं सॉल्व कर देता हूँ सर्कल बना के। तो ट्वेंटी टू में फाइव का मल्टीप्लाई करो, फाइव टू जा टेन का जीरो कैरी रहा वन, फिर फाइव टू जा टेन, टेन में कैरी ऐड किया तो अलेवन हो गया, वन हंड्रेड टेन हुआ ये। अब यहाँ पर डेसिमल के बाद एक नंबर था तो यहाँ पर इस जीरो से डेसिमल कैंसिल हो जाएगा और हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री पॉइंट फाइव का, तो अलेवन फाइव जो होता है आपका फिफ्टी फाइव के फाइव, फाइव कैरी, अलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, थर्टी थ्री में फाइव ऐड करेंगे तो थर्टी एट, तो अब डेसिमल बाद एक नंबर है thirty eight point five centimetre square, ये आपका आंसर आ गया एरिया का। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, find the simple interest earned on sixteen thousand rupees at five percent per annum in two year. तो सबसे पहले ये क्वेश्चन करने के लिए हमें फार्मूला पता होना चाहिए। तो सिंपल इंटरेस्ट का हमारा फार्मूला होता है, सिंपल इंटरेस्ट का हम एस आई से शो करते हैं, किससे शो करेंगे स्टूडेंट, एस आई से, और इसका हमारा फार्मूला होता है P R T upon hundred, P R T upon hundred. लेकिन इसमें बात ये भी है यहाँ पर कि जो वैल्यू है उसे कैसे पहचानेंगे। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर अर्नेड ऑन सिक्सटीन थाउजेंड इंटरेस्ट पे है ना, तो आपको प्रिंसिपल की वैल्यू दे दी गई है सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज। आर जो है रेट, अगर किसी नंबर में परसेंट लगा और इंटरेस्ट आपसे फाइंड करने कहा जा रहा है या टाइम फाइंड करने कहा जा रहा है तो वो आपका रेट हो गया फाइव परसेंट। अगर किसी नंबर में ईयर लिखा हो या मंथ लिखा हो वो आपका टाइम हो गया, तो टाइम आपका टू ईयर हो गया। ओके स्टूडेंट, जिसे हमने टू वाई से शो कर दिया। हमारा हमने फार्मूला डिराइव किया S I equal P R T ऊपर हंड्रेड। इससे भी कई फार्मूले निकल के आ जाते हैं, प्रिंसिपल का भी फार्मूला बन जाएगा, रेट का भी फार्मूला बनता है, टाइम का भी बनता है। एस आई का तो आपके सामने लिखा हुआ है। तो मैं आपको Talent Classes में आपको न्यू तरीके से पढ़ाया जाएगा और एक फार्मूले से कई क्वेश्चन सॉल्व हो उससे बताया जाएगा, जिसमें हम एक फार्मूले से कई क्वेश्चन सॉल्व कर सकें और उसी फार्मूले को बार बार यूज करें। तो जो आपके सामने लिखा हुआ है S I equal P R T upon hundred, इसमें वैल्यू पुट अप करते हैं स्टूडेंट।
प्रिंसिपल है आपका सिक्सटीन थाउजेंड है, मल्टीप्लाई, रेट आपकी फाइव है, टाइम आपको दिया टू ईयर, अपॉन आपका है हंड्रेड। जीरो से जीरो कैंसिल और आप लोगों के बॉक्स में है पेंसिल। भाई जीरो से जीरो कैंसिल और आपके बॉक्स में बॉक्स में क्या है, बॉक्स में है पेंसिल। तो one hundred sixty multiply five to जा टेन। अब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड उसको सिंपल इंटरेस्ट देना पड़ेगा उस बंदे को। तो सिंपल इंटरेस्ट से रिलेटेड इस प्रकार के क्वेश्चनों को आप अटेंड करें। यानी कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट जरूर करें। फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। आपको दिया find the mean proportional of four and sixteen. अब ये जो क्वेश्चन है ये आपका रेशियो एंड प्रोपोर्शन से रिलेटेड क्वेश्चन है। हम लोग मिक्सअप वीडियो में को देख रहे हैं, तो मैंने मिक्सअप का मतलब ही है कि एक क्वेश्चन हर टॉपिक से लेना और उस टॉपिक के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करना। देखिए मीन प्रोपोर्शन क्वेश्चन हमारा फार्मूला होता है B square equal A C, ठीक है, B square equal A C. दो जो नंबर आपको दिए हो तो उसमें आपका एक ए है फोर है ले लेते हैं और सी को हमने सिक्सटीन लिया। आप इनका मल्टीप्लाई कर दीजिए, सिक्सटीन फोर तो सिक्सटी फोर होता है। अब ये सिक्सटी फोर किसके टेबल में आता है, एट की टेबल में, एट एट जा सिक्सटी फोर, तो B square equal eight square, power power same है, तो हमारा मीन प्रोपोर्शन क्या आ जाएगा एट, सॉल्व हो गया। तो मीन प्रोपोर्शन के क्वेश्चनों को आप इस फार्मूले से यूज कर सकते हैं B square equal A C से। फिर स्टूडेंट फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया हुआ है इस वीडियो का last question, the vertex angle of an isosceles triangle measure आपको दिया fifty degree, find the measure of base angle. तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम लोग फिगर ड्रा करते हैं। हमने एक फिगर ड्रा कर लिया, हमने क्या किया फिगर ड्रा कर लिया जिसमें हमारा आइसोसेल ट्रायंगल है, मतलब ये दो साइड हमारी सेम है, ठीक है, लेकिन इसका वर्टेक्स जो दिया है एक वो 50 डिग्री दिया है और बेस एंगल को पूछा आ रहा है। इसको हमने मान लिया एक्स, लेट कर लिया, इसको भी हमने लेट कर लिया एक्स, यानी हमने लिखा let base angle, base angle be x. Okay student, अब देखिए यहाँ पर हम नेमिंग भी कर देते हैं, ए, ए फॉर आऊ, बी फॉर बाऊ और सी फॉर काऊ। अब इसमें मैं बता दूं ट्रायंगल का जो सम होता है वो तो आप we know that जानते हैं आप लोग, क्या होता है सम ऑफ ऑल साइड, लेकिन ये तो पेरीमीटर का है। ट्रायंगल का सम होता है 180 डिग्री, तो angle A plus angle B plus angle C equal 180 degree. तो एंगल ए की वैल्यू क्या आपको दी है 50 डिग्री, एंगल बी आपने लेट किया एक्स, एंगल सी आपने लेट किया एक्स इक्वल 180 डिग्री, क्योंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल की दो साइड सेम होती हैं, तो जब दो साइड सेम होंगे तो उसके दो एंगल सेम होंगे।
तो वेरिएबल वेरिएबल आपने ऐड किया तो 50 degree plus two x equal one eighty degree, तो two x equal one eighty degree minus fifty degree, plus में फिफ्टी डिग्री तो राइट हैंड साइड में आएगा तो माइनस में हो जाएगा। तो टू एक्स इक्वल आपका आ गया one thirty degree, one eighty में फिफ्टी सब्ट्रैक्ट करो वन थर्टी आया, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, थर्टीन में ट्वेल्व सब्ट्रैक्ट किया तो वन आया टेन हुआ, टू फाइव जा टेन, तो एक्स इक्वल क्या आ गया सिक्सटी फाइव डिग्री आया। तो आपके जो बेस एंगल स्टूडेंट हैं, जो बेस एंगल एंगल्स हैं वो आपके क्या निकले sixty five degree comma sixty five degree. Okay student, तो इस प्रकार से आप क्वेश्चनों को अटेम्प्ट करें और ज़्यादा प्रैक्टिस करें। कोई प्रॉब्लम हो तो मेरे व्हाट्सएप में, यही मेरा जो आईडी नंबर है, यही मेरा व्हाट्सएप नंबर है। हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।